चालिस दिनों के लॉगडाउन में जहां सब के कारोबार बंद थे जहां सब लॉगडाउन में घर में कैद थे वहीं अपना रुकाउवा बिजनेस शुरू किया मेरे क्लाइन आलोक नाजी ने घर बैठे कस्टुमर्स पाए और कमाई शुरू की 40 दिनों के लॉगडाउन में जी हां आप सही समझ रहे हैं ये हुआ महावास्तो से जब आलोक नाजी ने मुझे संपर्क किया उन्होंने मुझे बताया कि उनका पुराना बिजनेस उन्हें बंद करना पड़ा और नया जो भी बिजनेस वह शुरू करते बहर चल नहीं पाता कस्टुमर्स ही नहीं आते मैंने उनके घर का मैप बनवाया और मैंने क्या देखा कि उनके घर में जो कस्टुमर्स की दिशा है जो अपॉर्चुनेटीस की दिशा है जिसे हम नौर्थ दिशा कहते हैं वहां टॉयलेट मौझूद था Toilet disposal के activity करता है आपके शरीर में जो भी waste है उसे dispose off करने के activity करता है घर का Toilet और यही Toilet अगर घर में किसी positive zone में है तो वो positive zone के attribute को dispose off करता है ऐसा ही हो रहा था आलुगनाजी के घर में जो customers की दिशा हैं, जो opportunities की दिशा है बहाँ पर टॉलेट की होने से कस्टमर्स डिस्पोज ओफ हो रहे थे अपोर्चुनिटीस डिस्पोज हो रही थी बहाँ पर गीजर भी मौजूद था और उसी नौर्थ जोन में बात्रूम में ओरेंज कलर की टाइज लगी थी मैंने आलोक नाजी को वज़व बताई उन्होंने कहा कस्टमर्स तो आने चाहिए बिस्निस तो चलना चाहिए अब आप बताईए क्या करें टॉलेट तोड़ दें क्या मैंने कहा नहीं कस्टमर्स भी आएंगे और बिस्निस भी होगा वो भी बीना तोड़ फोड़ के क्योंकि महावास्तुकी तो यही खुबसूरती है कि इसमें रिजर्ट लिये जाते हैं वो भी बीना तोड़ फोड़ के नीले रंग की चार इंच की पट्टी टॉलेट के चारो तरफ लगा दी केवल इतना करने मातर से टॉलेट ट्रीट हो गया नीले रंग की चार इंच की पट्टी गीजर के चारो तरफ लगा दी केवल इतना करने मातर से गीजर ट्रीट हो गया ओरेंच कलर की जो टाइल्स थी ना उसे बदल कर नीले रंग की कर दी घर के तीन कीमती जोन में तीन स्वास्तिक लगा है North दिशा जो कि Customers की दिशा है जो कि Opportunities की दिशा है वहां लगाया नेले रंग का स्वास्तिक South East जोन जो कि Cash Flow का जोन है वहां पर लगाया लाल रंग का स्वास्तिक और वेस्ट्र जोन पशिम दिशा जो कि प्राप्तियों की दिशा है वहां लगाया सफेद रंका स्वास्तिक ऐसे तीन किम्ती जोन में तीन स्वास्तिक लगवाए केवल इतना किया और तस दिनों बाद आलोगना जी का फोन आया जिसमें वे अपनी प्रसंदता वेक्थ करते हुए बताने लगे कि 40 दिनों के लोगडाउन में जहां सभी का कारुबार बंद है जहां सभी घर में कैद है वहां मैं मैंने अपना रुका हुआ बिजनिस शुरू किया वहां मैंने घर बेठे कस्टमर्स पाए और मैं कमाई कर पा रहा हूँ फर लोगडाउन में उनकी ये प्रसंदता देखकर मुझे भी प्रसंदता हुई और जब मैं ऐसे किसी के अनुभव सुनती हुँ न तो मेरे दल से निकलता है थैंक्स चो महावास्तु जो महावास्तु की फाउंडर है जिनोंने हमें ये विधा सिखाई जिसे सीख कर हम लोगों की मदद कर पा रहे है भई प्रोफेशन हो तो ऐसा जिसमें कमाई तो हो ही रही है साथ में हम किसी की पीडा दूर कर पा रहे है किसी को ग्रोथ दे पा रहे है किसी के लाइफ में वैल्यू एडिशन कर पा रहे हैं अगर आप भी अपने जीवन में महावास्तु लाना चाहते हैं तो मुझसे संपर्ख करें mvtrainer.net पर नमश्कार